<laughs> अच्छा thank you Pulkit ji. Hello बच्चों नमस्कार। अभी मेरे सामने कौन कौन है, मतलब <clears throat> कमेंट बॉक्स में कौन कौन है ना, या कमेंट बॉक्स में नाम किस किस के हैं। मंजीत, अरविंद, रोहित, शानवी, सभी को गुड इवनिंग। आज हम क्या कर रहे हैं, देखो आज हम पढ़ रहे हैं, पढ़ते तो रोज़ ही हैं, आज कुछ अलग क्या पढ़ रहे हैं। आज हमारा टॉपिक है Car Dashboard, है ना। ये देखो आपको कार में बैठा हुआ दिखाई दे रहा है, कौन बैठा है इसमें से? ईश्वर सिंह, है ना। तो हमारे ईश्वर सिंह यहाँ कार में बैठे हुए हैं और इन्होंने स्टेयरिंग पकड़ रखा है, और जैसे ही स्टेयरिंग पकड़ लूँ तो स्टेयरिंग के आसपास का एरिया, बिल्कुल आपके सामने का एरिया, उस सारे को डैशबोर्ड बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है? डैशबोर्ड। ठीक है बच्चों। बहरोर, बहरोर कहाँ पे पड़ गया ये? बहरोर सुना, कम सुना हुआ नाम लग रहा है ये थोड़ा सा, है ना। ठीक है। अच्छा आ, वो है ना, एक बार आपका मैं कमेंट पढ़ता हूँ, उसके बाद यहाँ हो जाता हूँ तो दूसरा कमेंट फिर आपका चला जाता है, इसलिए मैंने मिस कर दिया शायद वो हालचाल वाला। हालचाल एकदम ठीक है, ठीक है ना। और थोड़ा सा योगा वगैरह करना भी स्टार्ट किया है आजकल, कि जो वेट मैंने लूज़ कर दिया है ना, सेहत को दोबारा से बनाऊँ। और आप लोग कैसे बताओ? कोटपुतली के पास है ये, कोटपुतली भी नहीं जानता मैं तो, है ना। कोटपुतली कहाँ है? पिलानी के पास। अच्छा पिलानी के पास, अच्छा पिलानी तो राजस्थान में पता है, हाँ। अच्छा तो देखो बच्चों, meter, steering, seat belt, seat, कुछ उसमें आ, मीटर में लाइट्स वगैरह होती है, पार्किंग लाइट, हैंड ब्रेक, है ना, काफ़ी सारा ये जो सिस्टम होता है। इस डैशबोर्ड को हम आज पढ़ेंगे। चलो तो आपके सामने एक तस्वीर दिखाई दे रही है, देख रहे हैं आप, बहरोड, बहरोड है क्या ये? मैंने सोचा बहरोड है, कोई रिवाड़ी के पास बता रहा है। वेरी गुड, है ना। <laughs> मतलब ये जो भाई कौन थे बहरोड से, इनकी लोकेशन चेंज कर दो आसपास, है ना। पाँच सात जगह बता दिया सभी ने। ये आपको इसमें अक्सर तो छोटे छोटे दिखाई दे रहे होंगे, है ना। चित्र ठीक ठाक साइज में दिखाई दे रहा है, पर उसमें पता नहीं लग पा रहा होगा कि शायद है क्या। अच्छा मैं बता दूं, इसमें इसमें आपका ये स्टेयरिंग है, यहाँ पे, यहाँ पे आपका एफएम वगैरह या जो भी लगा लो, आपका ऑडियो सिस्टम लगा लो, वो है आपका। अच्छा यहाँ पे एसी के वेंट लगे हुए हैं, यहाँ पे भी लगे हुए हैं, यहाँ पे भी लगे हुए हैं, एक यहाँ पे भी लगे हुए हैं। मोस्टली चार एसी के वेंट तो होते ही हैं, दो आपके खिड़की के पास में और दो आपके जो एफएम या वो होता है उसके आसपास होते हैं, ठीक है, ऑडियो सिस्टम के आसपास। अच्छा यहाँ पे बीच में ये आपका क्या लगा हुआ है, गियर, यहाँ पे हैंड ब्रेक, ये सब चीज़ें आपको बड़े या दूसरे चित्र में देख लेंगे, ठीक है। अच्छा एल्टो 800, आ, किसी ने पहचान लिया क्या? मुझे एक्चुअल में मालूम नहीं है कौन सी गाड़ी है या कौन सी लग रही है, ठीक है। अच्छा, आज हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? Car Dashboard के बारे में पढ़ेंगे, इसके अंग, इसमें क्या क्या पार्ट्स जो आपको सामने दिखाई दे रहे हैं, थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस कर लेंगे। ग्यारह को आपकी मैराथन क्लास है क्या? ग्यारह को है, बारह को है? मेरी जो मैराथन क्लास है बच्चों वो है सैटरडे को, ठीक है। सैटरडे को देख लो कौन सा बार पड़ रहा है आपका, सैटरडे को मैराथन है, ठीक है, हम सब पढ़ेंगे मैराथन में। अच्छा, चेतावनी की लाइट्स, चेतावनी या यूँ कह दो वार्निंग, है ना, वार्निंग वर्ड ज़्यादा यूज़ होता है आजकल, किसकी बजाय? चेतावनी की बजाय, है ना, इंग्लिश का है फिर भी वार्निंग लाइट्स, ठीक है। किसी को मैंने तुम्हें चेतावनी दी थी, मैंने तुम्हें वार्निंग दी थी, है ना, वार्निंग आजकल ज़्यादा यूज़ हो रहा है, ठीक है। अच्छा सुमित, इसका मुझे पता नहीं अभी, आ, मुझे ध्यान नहीं, ठीक है। अच्छा ये देखो, अब ग्यारह को सैटरडे है तो ग्यारह को हमारी क्लास होगी फिर, ठीक है। ये देख लो, इसमें यहाँ पे स्टेयरिंग रहा। पहले तो ये बताओ, इस चित्र में आपको इसके अलग अलग अंग, स्टेयरिंग, हैंड ब्रेक, गियर, ये दिखाई दे रहे हैं क्या? पहले तो ये बताओ, ये चित्र साफ दिखाई दे रहा है आपको, है ना? क्योंकि मुझे ठीक ठीक दिखाई दे रहा है, आपको कैसा दिखाई देगा पता नहीं, आप वो बताओ पहले, है ना। टाइमिंग्स डिसाइड हो गया है शायद, दस बजे का टाइम रहेगा, दस बजे सुबह, सुबह दस बजे मैराथन क्लास होगी और कई सब्जेक्ट्स की होगी आपकी मैराथन क्लास जो है ना। इसमें ऐसा नहीं है कि मैराथन क्लास सिर्फ ड्राइवर स्पेशल पार्ट की होगी। आ, एक जैसे मान लो ग्यारह को है मेरी, बारह को फिर आपके पास मैराथन क्लास, तेरह को, ऐसे चार पांच मैराथन क्लासेज होंगी, ठीक है। मैराथन तीन चार घंटे की करेंगे, ठीक है। आ, वैसे मैंने इतने लंबा कभी पढ़ाया नहीं है, सच बताऊं तो बहुत लंबा रहेगा मेरे लिए, एक घंटा बड़ी मुश्किल से होता है। तो चलो कोई नहीं, कोशिश करेंगे उस दिन, है ना, काजू बादाम खा के सुबह तैयार होंगे सैटरडे को, ठीक है। अच्छा दिख रहे हैं आपको ये, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये स्टेयरिंग लिखने की ज़रूरत नहीं है, स्टेयरिंग को मैं एस लिख दूँ, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या है, आपका रेडियो या ऑडियो सिस्टम जो दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। यहाँ पे रियर व्यू मिरर, पीछे की तरफ आपको व्यू देखना हो, रियर मतलब पीछे की साइड, तो पीछे की साइड अगर देखना हो तो वो आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे सन वाइजर है, ठीक है, सन वाइजर ये क्या होते हैं कि जो सन से आपको बचाएं, जो धूप अगर करड़ी धूप, करड़ी को कैसे बोलूँ मैं आपको, तीखी धूप समझ लो, तीखी धूप आ रही हो ना तो उसको ऐसे यूं यूं कर लो उसको, तो वो थोड़ा सा धूप से कुछ ना कुछ बचा देगी, यानी इतना एरिया आपको और बचा दिया धूप से। अगर यूं करोगे तो यहाँ से धूप आ सकती है जैसे, तो यूं कर दोगे उसको, तो सन वाइजर है। यहाँ पे आपका एसी वेंट है या एयर वेंट बोल दो आपको, एक यहाँ पे लगा हुआ है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है तीसरा, और एक इधर खिड़की के पास, चार एसी वेंट इसमें लगे हुए हैं। और भी देख सकते हो आप। अच्छा, क्वेश्चन भी कराएंगे बिल्कुल, जो जैसे अब तो स्टार्ट कर दिए है ना तुषार, आपके कहने पे ही इवन सभी बच्चे कह रहे थे, आप सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन का कह रहे थे, तो मैंने आ, स्टार्ट कर दिया था क्वेश्चन। कल की क्लास में आपने देखे होंगे, आज भी है क्वेश्चन, ठीक है। करड़ी गुरुजी अपनी हरियाणवी तो हमेशा साथ रहेगी। <laughs> अच्छा, हरियाणवी हो गया क्या करड़ी? अच्छा अच्छा। ये क्या है बच्चों? ये आपका हैंड वाला ब्रेक कह सकते हो इसको, हैंड ब्रेक, ठीक है ना। अच्छा, पार्किंग ब्रेक भी कह देते हैं कहीं इसको, पार्किंग ब्रेक ये, क्योंकि पार्क करते हो तो भी इसको ऊपर उठा के छोड़ दो, गाड़ी हिलती नहीं है। ये आपके पास गियर आ जाएगा यहाँ पे, जितना जितना दिख रहा है आपको क्लच ब्रेक वगैरह थोड़े थोड़े दिख रहे हैं यहाँ पे। तो थोड़ा सा एक हमने आइडिया लिया, ये विंड स्क्रीन हो जाएगी आपकी, है ना। बाकी चित्र ये थोड़ा सा साफ कम है। इसमें दोबारा से कुछ चीज़ों को मैंने दिखाया, एक डायग्राम सा मिल गया था मेरे को, इसमें थोड़ा साफ दिख रहा था, ठीक है ना। तो दोबारा से एक बार देख लेते हैं इसमें। अच्छा, यहाँ पे देखो ये क्या है, यहाँ पे तो मीटर है ना, यहाँ पे अंदर आपको बहुत सारे मीटर मिलेंगे, ठीक है। कौन सा मीटर किस काम का है, क्या बताता है, वो हम आगे करेंगे अगली स्लाइड में। यहाँ पे आप चाबी लगाते हो, इग्निशन की, की लिखा हुआ है ना, इग्निशन मतलब कि जो अपना इंजन स्टार्ट होता है, ठीक है, की मतलब चाबी। कई जगह आजकल पुश बटन भी आने लग गया तो चाबी नहीं आती, सिर्फ बटन दबाओ स्टार्ट हो जाता है। फिर चाबी आपके पास होनी चाहिए, ऐसा नहीं है चाबी घर छोड़ के आए हो, ठीक है। अच्छा, ये जो बड़े बड़े कमेंट है सौम्या, ये आप ऐसा करना कि वीडियो ख़त्म हो जाए ना तो उसके बाद लिख देना, तो मैं या हमारी जो टीम है वो आपको आंसर कर देगी। यहाँ पे ये आपका एक्सीलेटर हो गया, ये आपका ब्रेक हो गया बीच में, और इधर क्लच हो गई आपकी, अगर आपके पास मैनुअल गाड़ी है तो। अगर आपके पास ऑटोमेटिक गाड़ी है तो फिर उसमें क्लच नहीं आएगा, सिर्फ एक्सीलेटर और ब्रेक आ जाएगा, क्लच दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि गियर लगानी नहीं आपने। अच्छा, इसमें यहाँ Seat Belt दिखा रखा है यहाँ पे, ठीक है ना, और ये स्टीयरिंग व्हील दिखा रहा है आपको, इसके बारे में भी आप पढ़ेंगे। स्टीयरिंग व्हील जैसे हाइड्रोलिक स्टीयरिंग व्हील और इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग व्हील। अच्छा, ये क्या है? ये आपका गियर आ गया, यहाँ लिखा हुआ है, इसको क्या लिखा हुआ है? गियर। एक्चुअली ये गियर सिस्टम तो बहुत बड़ा होता है, ये गियर का क्या होता है? लीवर होता है। तो गियर आए तो ठीक है, गियर लीवर आ जाए आप इसको पहचान लेना ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में, गियर का लीवर ये होता है। अच्छा, हैंड ब्रेक आपका ये हो गया, हैंड ब्रेक यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पे एसी वेंट है आपके पास, एयर वेंट भी बोल सकते हो आप इनको, एयर वेंट। किसी गाड़ी में एसी ना हो, आजकल तो शायद ऐसी गाड़ी नहीं आती होगी जिसमें एसी ना हो, पहले पुराने ज़माने में आती होंगी। और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, रेडियो सिस्टम, ऑडियो सिस्टम जो भी बोल दो, यहाँ पे ये हो जाएगा आपका, ठीक है ना। कुछ बटन हो जाएंगे एसी के, आपके म्यूजिक सिस्टम के, ठीक है।
अच्छा, अब देखते हैं आगे। ये देखो, पहले हम मीटर को देख लेते हैं। मीटर, इसमें आपको कई प्रकार के मीटर कहते हैं, कई सुइयां बोल देते हैं, कई कहते हैं घड़ी, कुछ भी बोलो वो आपको दिखाई देता है सामने। और इसमें पर आप ये तो पहचान लेते हो, ये वाला मैंने लिखा हुआ है ना यहाँ पे स्पीडोमीटर, यहाँ पे हिंदी में और लिख देता हूँ। ये जो ब्लैक है पीछे और ब्लैक के ऊपर पिंक से लिख रहा हूँ, ये दिखाई दे रहा है क्या? स्पीडोमीटर। ये क्या करता है, ये आपका स्पीड बताता है, स्पीड, स्पीड बताता है, ठीक है बच्चों। इसके अलावा हमारे पास और कौन से हैं देखो ज़रा, और भी आपके पास सुइयां दिखाई दे रही हैं, ठीक है। अच्छा, तो रचना ये देखो इसमें क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है एफ और यहाँ पे लिखा हुआ है ई, ठीक है। और इसका मैंने यहाँ फ्यूल लिख दिया, फ्यूल या यूँ लिख दूँ हिंदी में तेल, तेल बताने वाला मीटर है ये, ठीक है। यहाँ पे जग का निशान भी बना हुआ है, यहाँ पे क्या बना हुआ है, जग। और वार्निंग लाइट वगैरह गाड़ी में कहीं भी जग का फोटो ऐसे आए तो आप समझ जाओ कि तेल ख़त्म हो गया है, आपके जग में तेल नहीं है, तेल डलवा लो। पेट्रोल पंप जो भी आए देखो, सर्च करो, धीरे धीरे चलाओ। कहीं पेट्रोल पंप कई बार क्या होता है, लोग कहते हैं डलवाएंगे पर 120 की स्पीड से चल रहे हैं, पेट्रोल पंप साइड से निकले जा रहे हैं, अरे यार एकदम निकल गया, एकदम दिखा, इतने में गाड़ी आगे चली गई और फिर तेल ख़त्म हो गया जी। तो इसलिए उस टाइम क्या करना चाहिए, गाड़ी की स्पीड धीरे कर लो, गूगल मैप पे चेक कर लो कहाँ से आ रहा है पेट्रोल पंप, है ना, ऐसे कर लो, ठीक है। ई का मतलब क्या होता है गुरुजी? अच्छा, ई का मतलब होता है एम्प्टी। ई का क्या मतलब होता है, एम्प्टी। और एम्प्टी का मतलब हो गया आपका खाली, कि जब सुई आपकी ई की तरफ जाए तो ये समझ लो कि खाली होने की तरफ जा रही है आपकी टंकी, सचेत हो जाओ आप। इससे पहले कि वो ना, कई बार क्या होता है खाली हो जाए, रिजर्व में चलाते रहेंगे, नहीं नहीं, रिजर्व में चलाने का रिस्क मत लिया करो, रिजर्व लगनी ही ना दो, उससे पहले ही डलवा लो, क्या दिक्कत है। और यहाँ पे बलवंत ने बताया एफ से हो गया आपका फुल, ठीक है ना, आपकी पूरी भरी हुई टंकी है, जैसे आप कहते हो फुल कर दो भी तो वो एफ पे सुई चली जाती है जैसे जैसे वो भरता जाता है, ठीक है जीतू। अच्छा, ये भी हो गया आपके पास। इसके बाद ये मीटर, ये क्या है, टैकोमीटर। इंग्लिश में लिखा मैंने, अभी हिंदी में लिख देता हूँ टैकोमीटर। टैकोमीटर याद रखने के लिए देख लो आप कि टेक्नोलॉजी से रिलेटेड आ गया, सिंपल नहीं है, टेक्नोलॉजी, ठीक है। ये वाला सिंपल है, स्पीड बताता है, दिख रहा है जैसा है वैसा दिख रहा है। यहाँ पे क्या है कि 140 दिखाएगा, उसका मतलब 140 ही है। यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे 4 पे सुई एक बार आई, ठीक है, तो एक मान लो स्पीड पे चल रही है गाड़ी, दूसरी बार चार पे आए तो ज़रूरी नहीं है कि दूसरी बार उतनी स्पीड से चल रही है, तीसरी बार चार पे आए तो ज़रूरी नहीं उतनी स्पीड से चल रही है। यहाँ हर बार सुई 140 पे आएगी तो इसका मतलब हर बार गाड़ी की स्पीड सेम है, 140 है। यहाँ पे चार पे बार बार सुई आएगी तो इसका मतलब हर बार स्पीड अलग अलग हो सकती है, ठीक है ना। तो सिंपल नहीं है ना, कॉम्प्लिकेटेड है। ज़रूरी नहीं कि एक सी स्पीड से गाड़ी चल रही हो, कभी कम में भी, कम स्पीड में भी चार पे आ सकता है ये मीटर, और कई बार ज़्यादा स्पीड में भी चार पे आ सकता है। कई बार कम स्पीड में चार पे जा सकता है और और ज़्यादा स्पीड में तीन पे भी हो सकता है। तो इसलिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, आसान नहीं है, तो इसलिए इसको नाम रख दिया टेक्नोलॉजी से रिलेटेड टैकोमीटर। ये क्या बताता है आपका, ये बताता है आर पी एम, ठीक है ना, आर पी एम। आर पी एम मतलब आर से हो गया, क्या हो गया बच्चों आपका आर पी एम, मैं यहाँ लिख दूँ आर पी एम। आर का मतलब रिवोल्यूशन, रिवोल्यूशन, ठीक है, रिवोल्यूशन मतलब होता है चक्कर, घूमना। जैसे एक चक्कर काटते हो ना आप, एक 400 मीटर की दौड़ मारते हो कई बार, तो पार्क में वो ग्राउंड में बना होता है ना 400 मीटर का घेरा, तो उस घेरे को एक घेरा मार लिया आपने, रिवोल्यूशन, ठीक है। तो रिवोल्यूशन पी से क्या आ जाएगा बच्चों, पर, और एम से मिनट, एक मिनट में कितने चक्कर मारे, ठीक है ना, ये आ जाएगा आपका। ये किससे संबंधित है बच्चों? कुछ बच्चे कहेंगे बताओ किससे, पहिए से संबंधित है क्या, बताओ किससे संबंधित है ये, ठीक है ना। चार मतलब चार हज़ार, बहुत सही बताया बलवंत ने। चार का मतलब यहाँ पे चार लिखा हुआ है ना, तो चार का मतलब होता है चार हज़ार। क्यों होता है ये मतलब, देखो यहाँ इसने पहले ही दे दिया, इसमें दिख रहा है आपको, यहाँ क्या लिखा हुआ है इसने, गुणा एक हज़ार, भी जितना लिखा हुआ है उसको एक हज़ार से गुणा कर दो, पाँच है तो पाँच हज़ार आर पी एम, पाँच हज़ार रिवोल्यूशन पर मीटर, ठीक है। क्या होता है इसका मतलब, चक्कर, सापट, बहुत सही बताया, सापट कैसे कितना घूमती है उस पर डिपेंड करता है ये, ठीक है ना। इंजन की जो क्रैंक शाफ्ट है, बिल्कुल इंजन की क्रैंक शाफ्ट अगर चार हज़ार चक्कर मार रही है तो ये सुई चार पे आ जाएगी, तीन मार रही है तो तीन पे आ जाएगी। तो ये बताओ कि इंजन की स्पीड किस में ज़्यादा होगी? इंजन है ना, इंजन, इंजन तो चलता नहीं है, इंजन की जो क्रैंक शाफ्ट होती है वो घूमती है, ठीक है। दो स्थितियाँ आपके पास, क्रैंक शाफ्ट चार हज़ार आर पी एम किस चार हज़ार आर पी एम से चल रही है, यानी चार हज़ार चक्कर मार रही है एक मिनट में क्रैंक शाफ्ट की गोल गोल, और एक मार रही है आपकी तीन हज़ार आर पी एम। तो स्पीड, गाड़ी की स्पीड किस में ज़्यादा होगी बताओ, ये बताओ मेरे को, गाड़ी की स्पीड चार हज़ार वाले में ज़्यादा होगी या फिर तीन हज़ार आर पी एम पे गाड़ी की स्पीड ज़्यादा होगी, बताओ ज़रा, ठीक है।
अच्छा, तब तक मैं ये और बता देता हूँ, जब तक आप चार हज़ार में मोहन हरियाणवी, चलो पकड़ा गया, अभी मोहन को पकड़ लिया, यही मैं मुर्गे का इंतजार कर रहा था कौन मुर्गा बने, ज़रूरी नहीं है। आप कई बार क्वेश्चन के हैं एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, कई बार आपके पास आ, कुछ इन्फॉर्मेशन आती है, आपसे पूछा जाता है आंसर, आप देखते हो ए कुछ देर रखा है, बी कुछ देर रखा है, सी में ऑल ऑफ द अबोव, कई बार ऐसे आ जाता है नन ऑफ द अबोव, और कई बार आ जाता है डाटा इनसफिशिएंट, कि डाटा पर्याप्त नहीं है, ठीक है ना, डाटा इनसफिशिएंट, ये सुना है आपने कभी, डाटा इनसफिशिएंट, कि आपने गुरुजी पर्सन जो बोला है ना उसका डाटा पूरा नहीं दिया आपने, इससे हम नहीं, इससे हम स्पीड नहीं बता सकते किसमें ज़्यादा होगी, गियर पे डिपेंड करता है, ठीक है ना, गियर पे तीन हज़ार वाला भी सही नहीं है। देखो गियर अगर बड़ा है तो स्पीड तीन हज़ार वाले में भी ज़्यादा आ जाएगी, और गियर अगर मान लो छोटा है तो चार हज़ार भी कम स्पीड देगा। तो गियर पे डिपेंड करता है, क्योंकि क्रैंक शाफ्ट घूमती है, ठीक है ना, उसके आगे गियर सिस्टम भी तो है आपका, क्लच के बाद जाते हुए गियर सिस्टम, तो वो ज़्यादा घूमती है। मैंने बताया था ना एक दिन कि मान लो ये घूम रही है क्रैंक शाफ्ट आपकी, तो गियर बॉक्स वाले में दांते जो होते हैं ना, दांते दिखाए थे आपको उस दिन, तिल्लियाँ सी, तो वो जो दांते होते थे, तो क्रैंक शाफ्ट वाले में मान लो चौबीस दांते हैं और उसमें कितने आ जाएंगे मान लो बारह, ठीक है ना, तो वो चौबीस घूमेगा उतने में बारह एक चक्कर लगाएगा, ठीक है ना। इधर वाले कितने घूमेंगे चौबीस, और वो बारह वाला तब तक क्या घूम जाएगा, दो बार घूम जाएगा वो, तो वो ज़्यादा स्पीड पैदा कर देगा। अगर मान लो उससे बड़ा है शाफ्ट गियर बॉक्स वाले की, क्रैंक वाले की चौबीस है, उसकी मान लो अड़तालीस है, तो क्रैंक शाफ्ट दो बार घुमाएगी तब गियर वाला एक चक्कर काटेगा। तो गियर सिस्टम जो स्पीड जा रही है वो कम जा रही है, क्रैंक शाफ्ट दो बार घूमी तब वो अड़तालीस का एक बार घुमा पाएगा। तो गियर सिस्टम का चक्कर बड़ा है। अगर आपने साइकिल में भी तो देखा है ना, पीछे वाली पुली बड़ी हो तो साइकिल धीरे चलेगी, छोटी पे चढ़ जाता है, छोटी जल्दी घूमती है, ठीक है ना। अच्छा, तो यही मैं कह रहा था कि ये डिपेंड करेगा किस पे निर्भर करेगा, गियर, गियर पर निर्भर करेगा स्पीड किसकी ज़्यादा होगी, गियर पर निर्भर करेगा, ठीक है। तो इसका मतलब इसका कोई महत्व नहीं है आरपीएम का, हज़ार दो हज़ार तीन चार महत्व है, क्रैंक शाफ्ट कह सकते हो इसको, अच्छा ताकत कह सकते हो कि वो तो ताकत पैदा कर रहा है पर गियर आपने छोटा लगा रखा है तो वो क्या करे, ठीक है ना, तो वो दिखाता है ये। यानी कि अगर ये भी बहुत ज़्यादा पाँच छः तक चला जाए ना, ये देखो रेड दिखाई दे रहा है, या पाँच से लेकर छः तक क्या दिखाई दे रहा है, रेड। हर गाड़ी में होता है, आपने देखना, स्पीड वाले में भी होता है रेड, यहाँ दिखाई नहीं दे रहा, दे नहीं रखा यहाँ पे। उसका मतलब कि आप इंजन को बहुत ज़्यादा तंग कर रहे हो, है ना, छोटा गियर लगा रखा है, स्पीड गाड़ी पकड़ नहीं रही, तो इतना आरपीएम पे नहीं ले जाना चाहिए इंजन को, है ना। ढाई तीन हज़ार इसके आसपास आरपीएम, चार हज़ार मैक्सिमम, ये ज़्यादा ठीक रहता है चलाने के लिए, ठीक है।
अच्छा तो ये हो गया आपका टैकोमीटर। ये रिवोल्यूशन कितना चक्कर क्रैंक शाफ्ट मार रही है ये बताएगा, यानी कि पिस्टन जो है ना, पिस्टन कितना स्पीड से चल रहा है ऊपर नीचे, वो चार हज़ार पे चल रहा है या एक मिनट में तीन हज़ार बार यूँ हो रहा है, सोचो आप पिस्टन। तो पिस्टन ही क्रैंक शाफ्ट से जुड़ा हुआ है, पिस्टन जितनी बार यूँ यूँ करेगा उतनी बार क्रैंक शाफ्ट घूमेगी, ठीक है ना। तो पिस्टन और क्रैंक शाफ्ट की बता रहा है, स्पीड ये बताएगा आपका। स्पीड आपके गियर पे डिपेंड हो जाएगी, क्योंकि जो आपकी जो पहिया घूमता है किससे, एक्सल से, एक्सल घूमता है डिफरेंशियल से, डिफरेंशियल घूमता है आपका ड्राइव शाफ्ट से, ड्राइव शाफ्ट जुड़ी है गियर से, ठीक है ना। तो ये गियर पे डिपेंड हो गया मामला, गाड़ी की स्पीड का ज़्यादा गियर पे डिपेंड करेगा। ये हो गया। अच्छा, चार पाँच पर डीजल ज़्यादा पीती है, हाँ यहाँ करोगे तो डीजल ज़्यादा पिएगी फिर वो, क्योंकि ताकत ज़्यादा दे रही है, वो ज़्यादा बार घूम रही है ना क्रैंक शाफ्ट। पहिया घूमने पे तेल का लेना देना नहीं होता, ठीक है ना। इंजन को जोर आएगा क्रैंक शाफ्ट को घुमाने में। और आरपीएम का मतलब सीधा सा कि आप बहुत पाँच हज़ार बार उस क्रैंक शाफ्ट को घुमाना चाहते हो एक मिनट में, तो तेल ज़्यादा लगेगा उसमें, जब बेशक स्पीड कम ही हो, आपने गियर छोटे लगा रखे हो, ठीक है। अच्छा, ये हो गया हमारा। यहाँ पे एक और सुई है यार, ये टेम्परेचर वाली, तापमान वाली। यहाँ पे सी लिखा होता है, सी का मतलब होता है कूल या कोल्ड, और एच का मतलब क्या लिखा होता है, एच का मतलब हीट या हाई भी कह सकते हो, इसका मतलब भी हाई टेम्परेचर हो गया इसका, ठीक है। हाई ज़्यादा बेटर रहेगा मेरे ख्याल से। और इस पे ये बीच में रहनी चाहिए सुई आपकी, यहाँ जो दिया हुआ है ना, इसके सुई बीच में और सी और एच के बीच में होनी चाहिए। अगर ये ऐसे सुई है ना, सी है यहाँ एच है, तो आपकी सुई इधर रहेगी। अगर नीचे है तो इसका मतलब इंजन ठंडा है, खड़ी गाड़ी को थोड़ा सा गर्म करो आप, खड़ी रखो थोड़ी देर गाड़ी को। और अगर एच की तरफ ज़्यादा जा रहा है तो इसका मतलब इंजन गर्म हो गया, गाड़ी को थोड़ा सा ना स्टार्ट में ही थोड़ा खड़ा कर लो, चलाओ मत एक तरफ, देखो उसको कम होता है कि नहीं, नहीं तो फिर मैकेनिक को बुलाओ, ठीक है। हीट, हीट और हाई, हाई टेम्परेचर, मतलब इनमें से कुछ मतलब हो सकता है सी और एच का, ठीक है। ये कूल हो गया आपका। अच्छा, ये भी हो गया। अच्छा, ओडोमीटर क्या होता है, देखो भाई यहाँ पे लिखा है, मैंने हिंदी में और लिख दूँ, ओडोमीटर बताओ। ओडोमीटर बताता है दूरी को, कि आपने दूरी कितनी तय कर ली है मीटर, कि आपने कितने किलोमीटर निकाले, ठीक है ना, कितने किलोमीटर निकाले हैं। ये देखो, ये रहा, इसमें लिखा हुआ है तीन लाख दो सौ पचास किलोमीटर, ठीक है। गुड मॉर्निंग कौन कर रहा है भाई, अभी कौन उठाया अभी अभी, ठीक है ना। तो ये देखो भाई, ओडोमीटर हो गया आपका। अच्छा, इसमें और क्या रह गया, ओडोमीटर ने किलोमीटर बता दिए। ये कुछ निशान दे रखे हैं आपको, ये तो आप जानते ही हो, इंडिकेटर का निशान है आपका, है ना, ये वाला। ये हेडलाइट ऑन हो तब दिखाता है कि गाड़ी की आप लाइट है ना, वो अगर ऑन है तो ये आ जाएगा ऑन करते ही। ये आपका ऑयल प्रेशर, ये छोटे दिखाई दे रहे हैं, ये बड़े चित्र में आगे कर लेंगे हम, छोटे छोटे हैं यहाँ पे।
मीटर आपको थोड़ा बड़ा बड़ा दिखा दिया मैंने, देखो इसमें, उसमें कम साफ दिखाई दे रहा था ना। हाँ बिल्कुल सही कह रहा है पंकज, गाड़ी को एकदम बंद नहीं करना चाहिए, गाड़ी को स्टार्ट रखो पर चलाओ मत उसको, खड़ी कर लो एक साइड और स्टार्ट रखो, क्योंकि वो फिर धीरे धीरे गर्मी कम पैदा करता है ना। देखो आप रेस दबाओगे तो पिस्टन बहुत तेज़ी से घूमेगा, बहुत हीट पैदा करेगा। अगर खड़ी गाड़ी है तो वो बहुत धीरे धीरे, बहुत कम आरपीएम पे होती है वो, ठीक है ना। तो इसलिए पिस्टन धीरे धीरे चलेगा, ठीक है। और आपका रेडिएटर क्या कर रहा है, रेडिएटर कर रहा है कूलेंट को ठंडा, तो वो ठंडा कर रहा है कूलेंट को रेडिएटर जो आपका, तो धीरे धीरे वो कूलेंट ठंडा हो जाएगा। अगर गाड़ी बंद कर दी आपने तो कूलेंट कैसे ठंडा करेगा, रेडिएटर चलेगा ही नहीं, पंखा चलेगा ही नहीं, तो कूलेंट ठंडा नहीं होगा, है ना। तो इसलिए गाड़ी को स्टार्ट रखो पर खड़ी रखो, स्टार्ट चलाओ मत उसको। टैकोमीटर बताया ही था, ये आरपीएम जो बताता है अभी अभी एक्सप्लेन कर दिया था मैंने, इसमें बड़ा दिख जाएगा आपको। और ये बताया था स्पीडोमीटर, ये आपकी स्पीड बताता है। और ओडोमीटर ये बीच में कई बार यहाँ दिया होता है आपके इसके अंदर ही, पुरानी गाड़ियों में आता था, आजकल तो डिजिटल आने लग गया ना तो अलग से आता है ये, पुरानी गाड़ियों में यहाँ भी आ जाता था। ये आपका क्या बताता है, दूरी बताता है, ठीक है ना, कितनी दूरी आपने तय कर ली, ओडोमीटर। तो ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि जो दूरी को बताने वाला मीटर का नाम क्या है, तो ऐसे स्पीडोमीटर मत लगा आना, गलत हो जाएगा। स्पीड बताने वाला स्पीडोमीटर ये आसान रख, ये याद रखना आसान है, स्पीड से स्पीडोमीटर। ओडोमीटर थोड़ा सा भूल सकते हो आप, तो ये दूरी को बताएगा। और टैकोमीटर टेक्नोलॉजी, ये आरपीएम वगैरह इसमें आप बताना, सबसे टफ वाला है भी टैकोमीटर है, ठीक है। अच्छा अब मैं आगे चलूँ, ये क्या आ गया भाई, पहले तो बताओ ये साफ दिखाई दे रहा है क्या आपको, ठीक है ना, साफ और स्वच्छ, ठीक से आंखों पे जोर तो नहीं डालना पड़ रहा। इसके बाद ये वार्निंग लाइट्स हैं, ये आपका जो गाड़ी की जो मीटर होते हैं ना उसके आसपास आपको दिखाई देती हैं, और इनका मतलब होता है कुछ न कुछ। अब कईयों को क्या होता है कि चलाते तो रहते हैं पर उनका मतलब नहीं पता होता, तो उस वजह से वो मतलब अलर्ट नहीं हो पाते, गाड़ी जो कहना चाहती है अपना दुख दर्द वो समझ नहीं पाते, और गाड़ी फिर बेचारी रुक जाती है, फिर कहते हैं ख़राब हो गई बताई, तो उसकी सुनी नहीं आपने, है ना। तो वही होता है जैसे बच्चा होता है, बच्चा रोता है तो रोता है तो उसका मतलब क्या है कि या सो उसको कोई तकलीफ़ है या फिर वो भूखा है, दो ही कंडीशन में रोएगा ना वो, तो उसको दूध वगैरह चाहिए या फिर उसको कोई दर्द है कुछ है, तो वो तो रोना उसका क्या है, एक संकेत है, ठीक है ना, एक वार्निंग लाइट है, वो समझना होता है हमें, तो हम बच्चे को समझ पाते हैं। वैसे ही ये गाड़ी हमारे बच्चे की तरह है, उसको बच्चे की तरह ट्रीट करोगे गाड़ी आपकी लंबी चलेगी। अब देखना आपको अपने आसपास कई बुजुर्ग व्यक्ति मिल जाएंगे, पहले वाले लोग होते थे ना वो गाड़ी को अच्छे से चलाते थे, स्पीड खींचते ही नहीं थे बिल्कुल। आज भी मुझे कई बार मिल जाते हैं सत्तर की स्पीड से ऊपर गाड़ी चलाते ही नहीं है कि हाईवे क्यों ना हो, बड़े आराम आराम से प्यार से चलाएंगे गाड़ी को। तो आपको भी गाड़ी प्यार से रखनी चाहिए, ठीक है, और उसके इशारों को समझना चाहिए क्या इशारा दे रही है। यहाँ पे ये बताओ मुझे क्या इशारा दे रही है, आप बताओगे, ठीक है, मैं लिखता जाऊँगा। ये दो नंबर ये बताओ क्या है।
ये तीन नंबर ये बताओ क्या है, यहाँ वाला यहाँ लिख देंगे, ये बताओ क्या है, ऐसे बोलते जाओ जिसको जिसको जो समझ में आता है, ठीक है। ये वाला तो पहले आपकी नॉलेज भी साथ साथ में टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। और ये वाला किसी ने बताया बैटरी, वेरी गुड, एक बच्चे ने बताया है ये बैटरी का है, मैं पहले लिख देता हूँ, डिस्कस बाद में कर लेंगे। अच्छा, उसके बाद किसी ने कुछ बताया भाई? पेट्रोल का, पेट्रोल की बजाय मैं यहाँ तेल लिख दूँ अगर आप नाराज़ ना हो, ठीक है। अच्छा, Seat Belt भी किसी ने बताया, Seat Belt है क्या यहाँ पे? Seat Belt नहीं है बच्चे इसमें। अच्छा, टेम्परेचर का, टेम्परेचर का कहीं देखूँ मैं निशान है क्या? टेम्परेचर, ये तापमान का। अच्छा, इसके अलावा और कौन सा बताया? एयर बैग का सुमित ने, वेरी गुड। ये देखो ये गोला सा खुलता है ना एयर बैग, एयर बैग जो खुलता है तो वो क्या होता है, गुब्बारा जैसा ही तो होता है। ये गुब्बारा है, यहाँ पे बेल्ट कहाँ है? बेल्ट नहीं है ना। अच्छा, और क्या है भाई? फ्यूल तो आ गया, फिसलन, फिसलन ये रहा, फिसलन, फिसलन, ठीक है, या फिर इसको बोल देते हैं लो ट्रैक्शन, लो ट्रैक्शन इसके लिए भी यूज़ होती है ये। तो इस वाली को मैं थोड़ा सा फिर इधर यूज़ करना पड़ेगा, यहाँ पे इसका यहाँ लिखूँगा फिर मैं। और बताओ, हैंड ब्रेक भी किसी ने बताया है, हैंड ब्रेक कहाँ है यार, मुझे क्यों नहीं दिखाई दे रहा? हैंड ब्रेक नहीं है भाई। और क्या बताया भाई? ब्रेक, ब्रेक वाली ये है, ठीक है, ये आ गई आपकी ब्रेक वाली लाइट, ठीक है। अच्छा, ओवर हीट वाला, ओवर हीट वाला कौन सा है इसमें? ओवर हीट वाला कोई नहीं है भाई, ये तापमान बताएगा। अच्छा, इंजन की लाइट, हाँ ये इंजन वाली है कि इंजन में कुछ खराबी है तो ये लाइट जल गई। अच्छा, पिक्चर क्या होता है? एंटी ब्रेक सिस्टम, हाँ ये आ गया आपका एंटी ब्रेक सिस्टम जो है उसमें कोई ख़राबी हो गई है, ठीक है ना, तो आप जैसे तैसे बड़े आराम से ब्रेक मारते हुए, एंटी ब्रेक सिस्टम काम नहीं कर रहा है तो आप गाड़ी को स्पीड से ज़्यादा ना चलाएं, ये उम्मीद मत करें कि गाड़ी बहुत अच्छा ब्रेक लेगी। तो जहाँ भी पहुँचना है आपको गैराज तक या घर तक, तो आपको ठीक ठाक चलाते हुए पहुँच जाएं, ठीक है। इंजन ऑयल, हाँ ये ऑयल प्रेशर बताता है, ऑयल प्रेशर को बताएगा ये, ठीक है। इंजन ऑयल होता है, इंजन ऑयल का मतलब पेट्रोल वाला नहीं, जो इंजन ऑयल ऐसे डलवाते हैं आप, हर बार जाते हैं कास्ट्रोल वगैरह का डलवाते हो सर्विस करवाने, तो वो पूरा होना चाहिए, उसका माप माप के देखते हैं, ठीक है। अच्छा, और सब तो हो गया मेरे ख्याल से। ये वाला जो है ना, ये वाला है आपका गियर।
शिफ्टिंग, गियर शिफ्टिंग के लिए ब्रेक, के लिए ब्रेक का यूज़ करते हैं। ये समझाऊंगा मैं, ठीक है ना, आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा। और कोई रह गया इसमें? और कोई नहीं रहा इसमें, ठीक है। ये किस में यूज़ होता है भाई? ऑटोमेटिक में। ऑटो लिख देता हूँ यहाँ पे। अब हम वन बाई वन आ जाते हैं। अगर आपकी गाड़ी में ऐसे वार्निंग आ गई बैटरी वाली, तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपकी बैटरी चार्ज नहीं हो रही, ठीक है। यहाँ लिख दूँ कि मान लो बैटरी वाली लाइट आई है तो बैटरी चार्ज नहीं हो रही, तो आपको क्या करना चाहिए फिर उस स्थिति में भाई? उस स्थिति में आप क्या काम करो कि गाड़ी को बंद तो मत ही कर देना। गाड़ी को अगर आपने बंद कर दिया, बैटरी चार्ज हो नहीं रही है तो शायद बैटरी में पावर ना बची हो तो गाड़ी दोबारा स्टार्ट ही नहीं होगी। तो ऐसा काम करो कि या तो गैराज, गैराज या मान लो आप गैराज नहीं जाना चाहते तो घर सीधा जाओ, ठीक है, जहाँ तक गाड़ी चल जाए घर सीधा जाओ, वहाँ पहुँच जाओ या बैटरी वाले के पास है कहीं ना कहीं, ठीक है। अल्टरनेटर काम नहीं कर रहा होता तो वो बैटरी को चार्ज ही नहीं कर रहा है, तो बैटरी आपकी खर्च तो हो रही है क्योंकि बैटरी बहुत सारे सिग्नल देती है, बैटरी से सेंसर काम करते हैं गाड़ी के, जैसे एंटी ब्रेकिंग वगैरह, और इनमें काफ़ी सेंसर लगे होते हैं, वो काम करते हैं, ठीक है। गाड़ी चलती है तो बैटरी तो पीगी, पी रही है पर चार्ज नहीं हो रही है, वो पिए जा रही है, तो एक पॉइंट पे वो ख़त्म हो जाएगी बिल्कुल। तो इसलिए कि आस पास गैराज कहीं भी हो, घर आस पास हो तो वहाँ पहले पहुँचो आप, बंद कर दोगे तो ये समस्या हो सकती है गाड़ी दोबारा स्टार्ट ही ना हो, ठीक है। लास्ट वाला रह गया, लास्ट वाला, अच्छा ये रहा, ये किसका है बच्चों? लो टायर प्रेशर, टायरों का प्रेशर कम हो गया, ठीक है ना, ये सीधी सी बात, हवा कम हो गई है ना, टायरों में हवा कम हो गई, किसी एक में भी कम हो सकती है तो भी आ जाएगा। अच्छा अब दूसरा मैं क्या कहूँ, दूसरा आ गया फिसलन वाला, ये साइन आ गया। तो इसका मतलब कईयों में क्या होता है कि गाड़ियों में ट्रैक्शन कंट्रोल का ऑप्शन होता है। अगर मान लो वो ख़राब हो जाए, ट्रैक्शन कंट्रोल क्या होता है, वो गाड़ियाँ फिसलन में कंट्रोल करती हैं अपने आप को। गाड़ी चल रही है ना तो ट्रैक्शन कंट्रोल वाली गाड़ी होगी ना तो वो कम फिसलेगी वहाँ पे, ठीक है ना, ऐसा सिस्टम होता है उसमें। तो अगर वो सिस्टम ख़राब हो गया तो वो ये दिखा देगा भाई ट्रैक्शन कंट्रोल जो है वो हो गया है ख़राब, तो ट्रैक्शन कंट्रोल होगा नहीं। तो आप गाड़ी को ठीक ठाक चलाओ भाई, अगर बारिश बुरिश हुई है, गीली सड़क है ना, तो ये मत समझ लेना गाड़ी आपकी मदद करेगी, ठीक है। तो ये आप इसको ध्यान रखना ट्रैक्शन कंट्रोल वाले को। ये ब्रेक का है तो मतलब ब्रेक में कोई ख़राबी आ गई है, या फिर हैंड ब्रेक लगा हुआ है तो भी ये साइन आ जाता है। अगर आपका हैंड ब्रेक लगा हुआ है, हैंड ब्रेक लगा हुआ है तो ये साइन आ जाएगा, हैंड ब्रेक लगा हुआ, तो उसको हटा दो। वो हटा दिया फिर भी ये साइन आ रहा है तो इसका मतलब ब्रेकिंग में कुछ खराबी आ गई है, ठीक है। आसपास दुकान ढूंढो, वहाँ पहुँचो, क्या पता ब्रेक लगे ना लगे, या फिर आप गाड़ी को बंद कर सकते हो, किसी को बुला सकते हो, टोचन वोचन करके भी ले जा सकते हो, या फिर मान लो वो क्रेन वगैरह आती है उसकी मदद, जो आपको मतलब जैसा आप ठीक समझो उस हिसाब से कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, इसके बाद ये इंजन की लाइट है। अगर मान लो इंजन की लाइट, इसमें यार एक पेज और ही लेना पड़ेगा हमें। इंजन वार्निंग लाइट अगर ये जल जाए, ठीक है ना, तो क्या करना चाहिए आपको? एक तो ऐसा हो सकता है कि आपके पास क्या आ जाए, येलो लाइट आ जाए, और एक हो सकता है कि आपके पास कौन सी आ जाए, रेड लाइट आ जाए। रेड लाइट आए तो आप क्या कर दो, तुरंत बंद कर दो इंजन को, तुरंत बंद, ठीक है। और उसके बाद आपको मैकेनिक वगैरह या जो भी जुगाड़ है आपको वो करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने फिर भी चालू रखा इंजन वार्निंग के बाद भी, और वो भी रेड में, तो आपका इंजन ख़राब हो सकता है, इंजन सीज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है उसमें, ठीक है। अच्छा, 10 जून को जो बैच स्टार्ट होगा उसका जो सिलेबस कब तक कंप्लीट होगा उसकी कोशिश करेंगे कि हम 10 अगस्त तक करवा दें, बाकी उस टाइम डिपेंड करेगा, ठीक है। धीरे धीरे सिलेबस चलेगा तब देख लेंगे, बाकी कोशिश रहेगी 10 अगस्त तक उसको कंप्लीट करवाएं, ठीक है। अच्छा, येलो लाइट, येलो लाइट आ रही है तो इसका मतलब ये ऐसा है कि थोड़ा बहुत आप चला सकते हो, थोड़ा बहुत अगर आपका घर पास है, गैराज पास है तो थोड़ा बहुत चलाओ उसको, ठीक है। और अपने घर या मान लो गैराज, ठीक है ना, वहाँ तक अगर आसपास है तो, ऐसा नहीं कि आपका घर 500 किलोमीटर है, ना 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 ना, फिर गैराज ढूंढो आसपास, वहाँ तक पहुँचा लो, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ख़राबी हो गई है, ख़राबी थोड़ी है, इसमें ज़्यादा है, ठीक है। एक तो ये हो गया। अच्छा, इसके बाद हमारे पास कौन सी लाइट है, ये वाली, ये वाली लाइट जिसमें जूता सा ऐसा लगा हुआ है, ये आपकी गियर शिफ्टिंग के लिए होती है, ऑटोमेटिक। अब आपकी मान लो ऑटोमेटिक गाड़ी है, ऑटोमेटिक गाड़ी है, ठीक है। अब इसमें क्या हो सकता है, इसमें गियर सिस्टम कैसे होता है, गियर सिस्टम, इसमें गियर सिस्टम होता है, एक तो होता है आपका ड्राइव मोड, एक होता है पार्किंग मोड, और कौन सा होता है, एक ड्राइव मोड हो गया, पार्किंग मोड हो गया, और कौन सा, और कौन सा होता है, स्टॉप के लिए कुछ होता होगा यार, रोकने के लिए ऐसे या कुछ लिखा होगा, ऐसे ऐसे 3-4 मोड उसमें होते हैं। अब क्या करते हो आप, अगर गाड़ी आपकी खड़ी है, ठीक है ना, अब मान लो गाड़ी सपोज करो पी मोड में है, गाड़ी क्या है, खड़ी गाड़ी है, खाड़ी लिख दिया ये तो, अच्छा, हम मान लेते हैं गाड़ी क्या है, खड़ी है। गाड़ी खड़ी है तो कौन से मोड में होगी, पार्किंग मोड में होगी। अब आपको गाड़ी को क्या करना है, चलाना है। आप गाड़ी को चलाना चाहते हो, चलाना है तो क्या करना पड़ेगा, गाड़ी को डी मोड में लाना पड़ेगा। डी मोड मतलब ड्राइव मोड में, ठीक है। तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, गियर लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो गियर लगाने से पहले आपको क्या करना पड़ता है, ब्रेक लगाना पड़ता है हर बार, ठीक है ना, ब्रेक लगाना पड़ता है। ब्रेक लगा के और फिर आप चेंज करते हो, डी से पी, पी से डी, ऐसे आपस में। एक आर होता है, हाँ बिल्कुल, रिवर्स भी तो करोगे गाड़ी को, आर रिवर्स, ठीक है, बिल्कुल सही। पाखी अवनी भाटी, हाँ। तो मान लो आपको ड्राइव मोड है, ड्राइव मोड से आपको गाड़ी रिवर्स करनी है तो पहले आप ब्रेक लगाओ ताकि आगे जाती हुई गाड़ी रुक जाए। ऐसा नहीं है कि गाड़ी आगे जा रही है और आपने क्या किया, आपने सीधा रिवर्स लगा दिया उसमें, तो गड़बड़ हो जाएगी ना, एक तरफ आगे जा रही थी पीछे जा रही थी। तो ब्रेक क्या कर देता है आपका, ये जो आपका पी है ना, जो पी या आपका ब्रेक जो अप्लाई करते हो आप, ब्रेक, ब्रेक एक तरह से न्यूट्रल कर देता है आपको। क्या कर देता है, न्यूट्रल। जैसे आप पहले गियर से दूसरा गियर लगाओ, दूसरे से तीसरा लगाओ, तीसरे से चौथा लगाओ, आपने नोट की हर बार वो न्यूट्रल से होके गुजरता है, यूं यूं, ठीक है। तीसरा लगाओ यूं, चौथा लगाना है तो न्यूट्रल होके गुजर रहा है, पांचवा लगाना है न्यूट्रल होके गुजर रहा है। तो ब्रेक उसको न्यूट्रलाइज कर देगा और उसके बाद आप रिवर्स करो, आगे करो, खड़ी करो, कुछ मर्जी करो, ठीक है, ठीक है बलबीर। तो ये कर देगा वो। इसी का निशान ये था आपका, कहाँ था वो निशान, ये वाला, <laughs> ठीक है। तो इसका मतलब ये था कि ये वार्निंग दे रहा है, उस गियर सिस्टम में कोई ख़राबी आ गई है, या तो ये वार्निंग दे रहा है, या फिर मान लो आपने कोशिश की, कोशिश क्या की, आपने धृष्टता की, है ना, आपने क्या किया कि चलते में मान लो आपने रिवर्स करने की कोशिश की, कुछ की, तो ये लाइट आई तो समझ जाओ कि ये बता रहा है कि यार कम से कम ब्रेक तो मार, कि पंजा लगा पहले और उसके बाद गियर चेंज कर दो, ठीक है। एन फॉर न्यूट्रल, हाँ एन फॉर न्यूट्रल। अच्छा होता होगा, आप देख लेना, इसमें कुछ निशान होते हैं। इसके बाद कौन सा आ गया, ये तो तेल कम हो जाएगा तो आ जाएगी लाइट। कई बार कईयों में तो सीधी लाइट आ जाता है जग सा, कईयों में ऐसे ऐसे वो करता है, ब्लिंक करता है ये जग। इसके बाद ये एयर बैग आ गया, तो आसान ही है, ये देखो गोला सा दिख ही रहा है आपको कि इसका मतलब एयर बैग में खराबी आ गई। चलो लाइट तो आ गई, पर इसका मतलब क्या है वो भी समझा दूँ। आपका एयर बैग वार्निंग लाइट आ गई है ना, एयर बैग वार्निंग लाइट आ गई, तो आप करोगे क्या, बात ये कह रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, हो सकता है, संभावना है हो सकता है बैग ना खुले, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, एयर नहीं लिखा मैंने, आप समझ जाना। हो सकता है बैग ना खुले, ये संभावना है। तो क्या आप गाड़ी वहीं खड़ी कर दो, घर ना जाओ? इसमें आप एक काम कर सकते हो, ठीक है, फिर गाड़ी उसी हिसाब से चलाओ, गाड़ी उसी हिसाब से चलाओ कि आपके पास प्रोटेक्शन नहीं है, एक्सीडेंट हो गया तो कुछ भी हो सकता है, तो इसलिए गाड़ी अपनी उसी हिसाब से चलाओ, मतलब धीरे सावधानी से, और जहाँ भी पहुँचना है वो पहुँच जाओ, उसके बाद अपनी गाड़ी ठीक करवा लेना, ठीक है। अच्छा, उसके बाद कौन सी लाइट है भाई? आ, इसके बाद हम यहाँ आ गए ऑयल प्रेशर, ठीक है, ऑयल प्रेशर पे आ जाते हैं हम। ऑयल प्रेशर, पेन दूसरा ले लेना, एक एक पेन हो गया। ऑयल प्रेशर के लिए जो लाइट होती है, इसका मतलब क्या हो गया कि ऑयल प्रेशर जो है वो कम बता रहा है वो, तो फिर आप क्या करोगे, या ज़्यादा बता रहा है वो, तो उसके बाद क्या करना पड़ेगा आपको, उसके बाद आप इंजन ऑयल चेक करो, इंजन ऑयल क्या करना पड़ेगा आपको, चेक करो, ठीक है। हो सकता है कि ये लाइट आपकी क्या आए, येलो में आए, और हो सकता है आपकी लाइट ये रेड में आए। रेड का मतलब है कि अब तो खतरे की घंटी है, ठीक है। एयर बैग हो तो ढाई सौ तीन सौ चला सकते हैं गुरुजी, मतलब सारी जिम्मेवारी जो है आपने एयर बैग को दे दी, खुद एक जिम्मेवार नागरिक नहीं बनना चाहते, है ना। जिम्मेवारी को पूरी की पूरी मत सौंपो, है ना, सांझे से चलना चाहिए, प्यार से मिलजुल के चलो, कुछ जिम्मेवारी एयर बैग को दो, कुछ जिम्मेवारी खुद संभालो, है ना, ऐसे चलना पड़ेगा बलवंत। तो येलो लाइट है तो इसमें आप थोड़ा बहुत चला सकते हो, थोड़ा बहुत आप चला सकते हो, ठीक है ना, थोड़ा बहुत चला सकते, ठीक है। और इसमें क्या है, रेड लाइट आए तो मत चलाओ, मत चलाओ, ठीक है। ऑयल चेक करो, ऑयल चेक करो, ऑयल का लेवल कम है, ऑयल लेवल जो है वो कम है, ठीक है, तो उसको फिल कर दो, आपने उसमें भर दो। फिर भी प्रॉब्लम हो तो फिर आप चेक करवाओ, फिर भी क्या बात है, ठीक है। तो ये ऑयल वार्निंग लाइट के केस में आप ऐसे कर सकते हो। और कौन सी वार्निंग लाइट आ रही है, ABS anti braking system नहीं काम कर रहा, अरे भाई धीरे धीरे चला के पहुंचो कहीं भी, ठीक है ना, ब्रेक तो लगेगा। एबीएस मतलब बहुत अच्छा ब्रेकिंग सिस्टम होता है ना, वो काम नहीं कर रहा आपका, तो मतलब साधारण गाड़ी की तरह ब्रेक फिर लगेगा, तो इसलिए आप चला के थोड़ी धीरे चलाओ फिर। और ये टेम्परेचर की होती है, तापमान वाली, हाँ इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। अच्छा यहाँ पे जगह नहीं है, चलो हम एक पेज और ले लेते हैं।
तापमान। अब तापमान आपका कम क्या हो सकता है, तापमान या तो कम हो सकता है तापमान, और ये फिर ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। अगर कम है तापमान तो क्या हो सकता है कि गाड़ी हो सकता है स्टार्ट ही ना हो, फिर तो आप कर ही क्या सकते हो उसमें, तो किसी न किसी को बुलाना ही पड़ेगा फिर आपको। या फिर स्टार्ट हो जाए तो गाड़ी को स्टार्ट रखो, गाड़ी को क्या रखो, स्टार्ट रखो, स्टार्ट रखो। उसमें क्या होगा, धीरे धीरे, मतलब क्या होगा, धीरे धीरे थोड़ी देर में टेम्परेचर जो क्या हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा आपका, नॉर्मल। ये मैंने भी देखा है, थोड़ी देर में खड़ी रहती है गाड़ी, वो टेम्परेचर नॉर्मल हो जाता है, ठीक है। कई बार आपकी मान लो बैटरी जो है ना, बैटरी आपकी लो हो गई, डेड हो गई, ठीक है, उस केस में भी आपका टेम्परेचर कम हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे फंक्शन आपके चल नहीं पाते उस वजह से। तो बैटरी को ठीक कर दोगे तो भी टेम्परेचर बाद में ठीक हो जाएगा। अच्छा, अगर ज़्यादा हो जाए टेम्परेचर, ठीक है, तो इस केस में क्या करोगे फिर आप, टेम्परेचर इसका ज़्यादा हो जाए, टेम्परेचर का किसका मतलब है, जो आपका कूलेंट होता है ना, कूलेंट ही तो टेम्परेचर, देखो आपका जो इंजन होता है वो पिस्टन और सिलेंडर टकराएंगे तो वहाँ पे हीट पैदा होगी, उसमें आग लगती है, उससे भी हीट पैदा होगी, वो गर्म होता है, तो उसको ठंडा कौन करता है, उसके कूलेंट गुजरता है। कल ही तो हमने किया था कूलिंग सिस्टम, तो कूलेंट गुजरता है रेडिएटर में से, फिर जाके पंखे से ठंडा होके फिर आता है वो, तो गर्म ठंडा होता रहता है। तो इंजन गर्म ठंडे का मतलब होता है कूलेंट गर्म ठंडा होना। अगर कूलेंट आपका बहुत गर्म है तो इसका मतलब इंजन भी बहुत गर्म है, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि कूलेंट गर्म है, ठीक है, कूलेंट गर्म है, ठीक है। इसका सीधा सा मतलब ये भी हो गया कि इंजन भी गर्म है, इंजन गर्म है, ठीक है। तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए अगर वो गर्म है तो? एक चीज़ तो ये कर सकते हो कि गाड़ी खड़ी रखो, गाड़ी भाई खड़ी रखो, खड़ी रखो, खड़ी रखो का मतलब है स्टार्ट, स्टार्ट खड़ी रखो आप, ऐसा नहीं कि बंद रखो। तो गाड़ी खड़ी रखोगे ना तो आपका धीरे धीरे पिस्टन और वो चलेगा तो हीट कम पैदा होगी, और जो आपका रेडिएटर और पंखा है वो उसको ठंडा करता रहेगा, धीरे धीरे कूलेंट ठंडा हो जाएगा, ठीक है ना। ऐसा कर सकते हो आप। फिर भी ठंडी ना हो तो मैकेनिक को बुलाना पड़ेगा, पर गाड़ी को बंद मत करो, गाड़ी को गर्म में ही गाड़ी को बंद मत करो, ठीक है, गाड़ी को बंद मत करो। उसमें इंजन क्या हो सकता है, सीज हो सकता है, इसमें इंजन सीज की संभावना है, इंजन सीज होने की संभावना होती है बंद करने पर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपने गाड़ी का कि गाड़ी को स्टार्ट रखो, मैकेनिक को बुला लो भाई जल्दी से तू आ जा, ठीक है। या तो स्टार्ट रखोगे धीरे धीरे वो टेम्परेचर डाउन हो जाएगा, ना हो तो मैकेनिक को बुला लो, पर बंद मत करो, ठीक है। चलिए।
सिक्सटी ऐप में साठ सत्तर वीडियो होती है सब की अलग अलग। हाँ मतलब साठ वीडियो या पचास वीडियो या साठ वीडियो बनेगी, ठीक है ना। सिलेबस की शायद पचास बने, पचपन बने, मैक्सिमम साठ बनेगी, पचास से साठ के बीच में इतनी क्लासेज आपकी बनेगी, ठीक है बच्चों। अच्छा अब ये देखो लाइट तो सारी हो गई ना शायद, एक ये रहेगी टायर लो टायर प्रेशर, मतलब हवा कम है भाई, सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, आप चला सकते हो लो टायर प्रेशर में भी, ठीक है। टायर को नुकसान ना हो इसलिए ज़्यादा मत चलाना, और जहाँ भी हवा वाला मिले वहाँ भर लेना, ठीक है। ड्राइवर की भर्ती जून में ही आ रही है बच्चों, सत्ताईस जून को इसके फार्म निकलने हैं। अच्छा इसमें ये किसकी लाइट है? ये आपकी हेडलाइट की लाइट है। ये पेन तो काला तो इसमें दिख नहीं रहा, चलो लाल दिखेगा इसमें। हेडलाइट, जैसे ही आप हेडलाइट ऑन करोगे तो आपके मीटर में दिखाई देगा। कई बार ऐसे वहम हो जाता है जब अंधेरा पूरा ना हो तो थोड़ा थोड़ा अंधेरा हो रहा है, आपने लाइट जला ली, पर कई बार वहम रहता है यार लाइट जली है या नहीं जली है, मुझे तो दिख नहीं रही आगे लाइट जली हुई, तो अपने मीटर में देख लो, यहाँ पे वो साइन आ जाएगा, इसका मतलब हेडलाइट जल रही है, ठीक है ना। हेडलाइट जल रही है मतलब ऑन है, ऐसा नहीं कि उसमें आग लगी हुई है, ठीक है ना, हेडलाइट ऑन है उसका मतलब। कई बार हिंदी और इंग्लिश के वर्ड बड़ा फ़र्क डाल देते हैं, ठीक है। अच्छा हाई बीम का, वैसे हाई बीम के लिए भी ये साइन हो सकता है। हाई बीम कुछ गाड़ियों में क्या होता है कि ऐसे यूं कर देती है और यूं भी दिखा देती है, तो हाई बीम लो बीम ऐसे दिखा देता है, अलग से दिखा देता है कि हाई बीम वाली लाइट जली हुई है या लो बीम वाली लाइट जली हुई है, ठीक है। तो ये भी आप कह सकते हो। ये आपकी क्या होगी, हजार्ड लाइट भी बोलते हैं आपको, हजार्ड, इमरजेंसी लाइट, ठीक है, पार्किंग लाइट, पार्किंग लाइट भी बोल सकते हो आप इसको, कि अगर गाड़ी को पार्क करना है ना तो ये लाइट जला दो आप, तो समझेगा भी गाड़ी खड़ी हुई है, ठीक है। या फिर पार्क लाइट जला दो ताकि समझ जाए अब गाड़ी रोकने वाला है ये, ऐसा नहीं कि मैं स्पीड से लाके ठोक दूँ इसमें, तो पहले से अलर्ट हो जाओ। ये आपका राइट इंडिकेटर है, आपको ऐसा ही लेफ्ट की तरफ होता है राइट इंडिकेटर। इसमें इंडिकेटर लीवर होता है आपके राइट साइड में स्टीयरिंग के नीचे ऐसे, ठीक है, उसको दबाते ही ऐसे नीचे करोगे तो राइट वाला जल जाएगा, ऊपर करोगे तो लेफ्ट वाला, बीच में ले आओगे तो दोनों इंडिकेटर बंद हो जाएंगे, कोई सा नहीं चलेगा, है ना। अच्छा इसके अलावा और क्या है, ये साइन होता है भाई Seat Belt का, Seat Belt, अगर ये निशान ब्लिंक कर रहा है तो इसका मतलब Seat Belt नहीं लगा रखा, तो आप क्या करो इसको ऑन कर लो, ठीक है। कोहरे में क्या यूज़ कर सकते हैं क्या हजार्ड लाइट को? भी काफ़ी लोग करते हैं कोहरे में, ताकि दूसरे बंदे को दिखता रहे कि आगे गाड़ी जा रही है, ठीक है, करते हैं, कर सकते हैं नहीं कर सकते इस बारे में मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकता। हमारा पर्पज़ ये होता है कि पीछे वाले को दिखता रहे कि कोई गाड़ी जा रही है, ठीक है ना। मेरे ख्याल से करनी चाहिए, मैं करता हूँ, आप अपना अपना मतलब वो होता है, ठीक है। अच्छा इसमें क्या है कि आपकी विंडो या दरवाजे कह लो वो ओपन है, ठीक है ना।
दरवाजे ओपन है, दरवाजे क्या हैं, ओपन है, ठीक है। अब विंडो का शीशा होता है, वो मत समझ जाना वो शीशा ओपन है तो उसको कोई लेना देना नहीं है। अगर वो विंडो वाला शीशा, अगर उसको विंडो बोल रहे हो आप, तो कोई दिक्कत नहीं, उसमें गाड़ी आप चला सकते हो ओपन करके भी। पूरा दरवाज़ा खुला हुआ है तो वो ये साइन बताता है कि दरवाजे बंद कर लो भाई आप। ये एयर बैग है, आपको दिखाई दे रहे होंगे, लाइट तो पहले दिखाई दी थी, ये एयर बैग है फटे हुए इसके, एयर बैग यूज़ हो गए इसके, ठीक है। अच्छा, ये निशान है आपका टेम्परेचर का कह लो, ठीक है, या आपका कूलेंट टेम्परेचर का कह लो। कूलेंट होता है ना, उसका टेम्परेचर बताता है कि टेम्परेचर क्या हो गया है आपका, हाई हो गया है क्योंकि रेड जल रही है। और ये आपका इंजन टेम्परेचर भी कह सकते हो इसको, इंजन टेम्परेचर भी तो हाई होता है ना, जब कूलेंट हाई तभी तो होता है इंजन की वजह से ही। और ये आपकी इंजन वार्निंग की लाइट हो गई कि इंजन में कोई ख़राबी है, इंजन में ख़राबी, ठीक है। येलो है, थोड़ा बहुत चला लो, जहाँ पहुँचना है वहाँ पहुँच जाओ, आस पास नज़दीक, दूर नहीं। और अगर रेड आ गई तो फिर आप क्या करो, ये बताई थी ना दोनों, तब तो आप किसी मैकेनिक वगैरह को बुला लो, ठीक करवा लो गाड़ी, ठीक है, बंद कर दो गाड़ी को, है ना। इसमें हाई टेम्परेचर हो जाए तब मैंने कहा था बंद नहीं करनी है, पर इंजन वार्निंग में बंद करनी है, कंफ्यूज मत हो जाना आपस में। कहीं कह दो गुरुजी आपने तो कहा था कि इंजन की वार्निंग आ जाए तो बंद नहीं करना है, गाड़ी सीज हो जाएगी। ना ना, इसमें गाड़ी अगर चालू रखोगे तो सीज हो जाएगी, पता नहीं क्या खराबी हो इसमें, ठीक है ना। सिर्फ टेम्परेचर की बात है, अगर तो टेम्परेचर अगर हाई है तो हाई टेम्परेचर में गाड़ी को बंद नहीं करना, वेट करना है, खड़ी रखो उसको कि वो टेम्परेचर डाउन आ जाए। कंफ्यूजन क्लियर बता देना आपको अगर क्लियर ना हुई हो तो, ठीक है। अच्छा, अब इसमें देख लो ये क्या है आपके, इसको एयर वेंट भी बोल सकते हो और कहीं पे ऑप्शन में आपका एसी वेंट भी लिखा हुआ आ सकता है। ऐसे मत कहना कि मेरे को एयर बताया था एसी नहीं बताया, एसी बताया हो तो भी वो ठीक होगा। यहाँ पे ये आपके क्या हो गए, यही हो गए एसी वेंट, ठीक है। और यहाँ पे क्या है इसका, यहाँ पे कोल्ड ठंडा करेगा इस तरफ, यहाँ पे निशान कौन सा होता है आपका, या तो ग्रीन होगा या ब्लू होगा। और इस तरफ क्या होगा, ये रेड वाला साइन है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या करेगा, गर्म करेगा ये, ठीक है। तो इसको यूज़ कर सकते हो आप। ये आपके एफएम के बटन हो गए या म्यूजिक सिस्टम के बटन हो गए ये वाले आपके। ये रहा आपका म्यूजिक सिस्टम। पुराने टाइम में सीडी डालने वाले भी आते थे, आजकल नहीं आ रहे हैं, ठीक है। अच्छा, rojgar with Ankit app open नहीं हो रहा है तो हेल्पलाइन नंबर पे बच्चे कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। ये देखो ये क्या है आपका, साइड, साइड में देखने के लिए साइड व्यू मिरर, साइड में अगर आपको देखना है तो उसका शीशा है ये साइड में, पीछे की गाड़ियों को आप देख के चलें। अगर आपको राइट में लेना है एकदम तो पीछे देखना ज़रूर है इस शीशे में कि कोई गाड़ी आ रही कि नहीं आ रही, एकदम लोगे तो गाड़ी टकरा सकती है, ठीक है ना, इसलिए कह रहा हूँ। ये है आपका रियर, आपके पीछे कोई गाड़ी आ रही कि नहीं आ रही, रियर और उसका व्यू मतलब पीछे का दृश्य देखने के लिए शीशा, ठीक है, रियर व्यू। तो इसमें क्या हो सकता है कि आपको ब्रेक लगाने के लिए यूज़ होती है ये। अगर आपको ब्रेक लगाना है, वो साइड में करने के लिए थी, राइट साइड में मोड़ने के लिए, ये अगर ब्रेक लगाना है एकदम आपको तो पीछे देख लो कि उस शीशे में देख लो ऐसे कि गाड़ी आ तो नहीं रही, उस हिसाब से ब्रेक लगाओ कि तेज़ ब्रेक लगाने है, धीरे लगाने हैं, जो भी है, ठीक है। अच्छा, और क्या हो सकता है इसमें, ये तो आपको पता ही है, ये आ गया आपका एक्सीलेटर, ये आ गया आपका ब्रेक, और ये आ गया आपका क्लच वाला पेडल, और ये आपका हैंड ब्रेक है, हैंड ब्रेक, ठीक है। इनको आप अच्छे से पहचानते हो। ये आपका स्टेयरिंग, स्टेयरिंग, ठीक है ना, स्टेयरिंग सिस्टम। एक तो हाइड्रोलिक सिस्टम है और एक इलेक्ट्रिक सिस्टम है। हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक सिस्टम हो गया और एक हो गया आपका इलेक्ट्रिक। हाइड्रोलिक बोला है एच जहाँ भी आ जाए, हाइड्रो जहाँ पे आ जाए, हाइड्रो एच टू, ठीक है। तो हाइड्रो जहाँ भी आ जाता है, पानी एच टू ओ से बना है तो उसको पानी या लिक्विड वाला समझ लो। तो इसमें क्या होगा, इसमें आपका तेल यूज़ होगा, ऑयल यूज़ होगा, या फ्लूइड कह देते हैं कहीं उसको, फ्लूइड यूज़ होगा, या मान लो लिक्विड यूज़ होगा, कहने का मतलब, ठीक है ना, लिक्विड यूज़ होगा, उससे ये काम करेगा, ठीक है। ये मान लो करंट से काम करेगा, बिजली से, बैटरी से, ये समझ लो, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक वाला। तो इसमें क्या है, जहाँ भी इलेक्ट्रिक सिस्टम होता है, जैसे गाड़ी भी इलेक्ट्रिक सिस्टम की होती है, उसमें मोटर होती है, ठीक है। तेल वालों में क्या होता है, इंजन होता है, सिलेंडर होता है, पिस्टन होता है। तो यहाँ पे मोटर तो होगी होगी इलेक्ट्रिक है, इसका मतलब मोटर, इलेक्ट्रिक सिस्टम मोटर से काम करता है, ठीक है। यहाँ पे ईसीयू यूनिट होती है, इलेक्ट्रिक कंट्रोल यूनिट, ठीक है, इलेक्ट्रिक कंट्रोल यूनिट। तो जो इलेक्ट्रिक सिस्टम है उसको कंट्रोल करेगी, सेंसर वगैरह लगे होंगे कि कितना घुमाना है, कितना नहीं घुमाना, कितना करंट देना है। जैसे आप स्टेयरिंग घुमाओ तो व्हील को कितना घुमाना है, तो इस हिसाब से ये वर्क करेंगे इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पहिए लगे होते हैं, ठीक है। तो ये सिस्टम इसको करेगा कंट्रोल कि ये सूचना देगा कि इतना घुमा दो, ये स्टेयरिंग घुमाए, उस हिसाब से मोटर उसको रोटेट करेगी, ठीक है। ये पावर कहाँ से लेगा, ये वाला पावर लेगा आपका पावर लेगा बैटरी से, ठीक है, पावर लेगा बैटरी से। ये हाइड्रोलिक सिस्टम है, इसमें पंप काम करता है और पंप जो है वो पावर किससे लेता है, पंप पंप पावर लेता है इंजन से आपका, ठीक है ना। इंजन की साफट से जुड़ा होता है और उस साफट जो घूमती है उससे ये पावर लेता है अपना अलग से, तो इसलिए ये इंजन की पावर लेता है, वो बैटरी की पावर लेता है, ठीक है। तो इसलिए इसमें माइलेज हो सकता है कम दे, थोड़ा बहुत माइलेज इसमें थोड़ी बहुत कम हो सकती है गाड़ी की, क्योंकि इंजन की पावर जो है वो स्टेयरिंग के लिए यूज़ हो रही है, इसमें स्टेयरिंग के लिए यूज़ नहीं हो रही, ठीक है। और क्या हो सकता है इसमें, ये भारी होता है थोड़ा सा, क्योंकि इसमें पुर्जे ज़्यादा होते हैं, पुर्जे ज़्यादा होते हैं, ठीक है। इसमें फ्लूइड भी होता है, लिक्विड होता है, वो वो डला हुआ होता है। तो उसमें क्या होता है सिस्टम की, जैसे ही आप स्टेयरिंग को घुमाते हो तो फिर वो जो फ्लूइड होता है ना वो ट्रैवल करता है कि इस तरफ आ गया फ्लूइड या उस तरफ चला गया फ्लूइड, तो वो फिर प्रेशर क्रिएट करता है उस तरफ मोड़ने के लिए। तेल ज़्यादा या कम जाता है ना, उस हिसाब से यहाँ पे प्रेशर पड़ता है। अच्छा, इसलिए इसमें ज़्यादा फ्लूइड या ऐसा कोई सिस्टम नहीं होता, ज़्यादा पुर्जे नहीं होते, पंप नहीं होता, ठीक है। तो ये हल्का होता है सिस्टम ये वाला। अच्छा, ये आ, आपको ना हेल्पलाइन नंबर जो है वो rojgar with Ankit ऐप पे या rojgar with Ankit YouTube channel जाओगे तो उसके अबाउट में मिल जाएगा, लास्ट में अबाउट वाले कॉलम में मिल जाएगा, ठीक है। उनके आप वो देख सकते हो टेलीग्राम नंबर, टेलीग्राम चैनल। ये पावर कंज्यूमिंग होता है, पावर लेता है इंजन से, ये लेस पावर लेता है। ये स्टेबल, स्टेबल मतलब क्या होता है कि जैसे होता है ना भारी फील होता है, जैसे स्टेबिलिटी गाड़ी की रहती है, क्योंकि एकदम ऐसे थोड़ा सा करने से इधर उधर नहीं होता है ना, भारी सा फील होता है, कोई फील आता है कि बड़ी भारी गाड़ी चला रहे हो आप, तो स्टेबल सा फील होता है। ये मोर एफिशिएंट होता है, आपको जल्दी से मोड़ना हो कुछ हो तो इसमें जो रिस्पॉन्स आता है वो बहुत एफिशिएंटली आता है। ये इन दोनों में फ़र्क होता है। ये कुछ स्टेयरिंग का था। अच्छा, अब आपके क्या आ गए भाई, क्वेश्चन आ गए आपकी स्क्रीन पे। अच्छा, अरे गर्ल्स और बॉयज़ लड़ क्यों रहे हैं? देखो मीनू, आप इन बच्चों की बातों पे ध्यान मत दो, ये बहुत ही नादान किस्म के लड़के हैं, मेरे स्टूडेंट हैं ही ऐसे, ठीक है। आप इनसे परेशान बिल्कुल ना हो। आजकल मैंने पीसीआर देखी है, इवन दिल्ली पुलिस की पीसीआर देखी है, उसमें लेडी चला रही होती है, मैंने खुद देखा है। गर्ल्स कॉलेज है एक दो, मैं बता दूं आपको, जीसस मैरी कॉलेज, मैतरी कॉलेज, वहाँ पे पीसीआर खड़ी देखी है मैंने, उसमें लेडीज़ बैठी होती है। ये भर्ती 2012 में हुई थी, तब लेडीज़ को नहीं लिया जाता था, ठीक है, पर आज समय बदल चुका है, तो अब कुछ कह नहीं सकता मैं, आने वाले टाइम में लड़कियों को लिया जा सकता है, हो सकता है इस भर्ती में भी आ जाए, तो अभी उनको नहीं कह सकते। लेडीज चलाती हैं, बसें चलाती है, पैसेंजर बसें चलाती हैं, तो कोई बात नहीं, अगर वो कुछ ज्ञान ले रही है अपनी घर की गाड़ी चलाने में भी तो कुछ काम ही आएगा उसको, तो पढ़ने दो ना बेचारी को, ठीक है। अच्छा, इसमें बच्चों ने बता दिया कि ये किसका है।
अच्छा, इसमें मैं क्या करता हूँ, इसमें ऑप्शन गलत है, ठीक है, हम तेल दबाव का तो इसमें लेना देना ही नहीं है। इस ऑप्शन को मैं चेंज कर देता हूँ। कैसे चेंज करूँ भाई? वाइट फ्लूइड लगा देते हैं इसमें। आप कहोगे गुरुजी बोर्ड पे कैसे लगाएंगे वाइट फ्लूइड? बिल्कुल लगा देंगे भाई। अब देखो आप, ये देखो वाइट फ्लूइड लगा दिया है ना, वाइट फ्लूइड भी हमारे पास है। और इसकी जगह हम ऑप्शन पता है क्या रख देंगे, इसकी जगह हम ऑप्शन रखेंगे बैटरी। अरे ये कैसे चल गया इतना मोटा, ये तो गड़बड़ हो गया, क्या करें। अच्छा अच्छा, मैंने पेन बड़ा ले रखा है ना, हाँ अब पेन का कलर तो चेंज करना ही करना है और इसको छोटा भी करना पड़ेगा। हाँ ये आ जाएगा बैटरी चेतावनी। बैटरी चेतावनी के लिए लाइट है कि बैटरी जो है वो चार्ज होना बंद हो गई है, डेड हो गई है या जो भी, ठीक है। तो यही आपका उत्तर है, बैटरी वाला आएगा ना इसमें, तो अब क्या आ जाएगा आपका, पहले का बी आ जाएगा। आपने जो भी आंसर दिया हो वो सही, क्योंकि इसमें ऑप्शन ही गलत थे। हाँ मोहन है हरियाणवी, मोहन हरियाणवी बहुत समझदार है, उसने क्या लिख दिया, उसने बैटरी वार्निंग लिख दिया, एबीसी लिखा ही नहीं, तो उसका सही हो गया, ठीक है ना। अच्छा राहुल टाइगर कह रहे हैं कि आपकी बुक बहुत अच्छी है। राहुल बहुत बहुत धन्यवाद, खूब पढ़ो बच्चे और लगो आपकी विशेष पूरी हो। ये लाइट किसकी है बताओ भाई, ये ध्यान से देखो, ये लाइट, ये लाइट है आपकी ब्रेक सिस्टम अलर्ट की, एंटी ब्रेकिंग सिस्टम की नहीं है, उसमें एबीएस आता है। ये किसकी है, ब्रेक सिस्टम अलर्ट की। इतना इतना सही है आपका ऑप्शन, और किसी में नहीं आ रहा ब्रेक सिस्टम, इसी में आ रहा है ना सिर्फ, तो इसलिए हम ऑप्शन को क्या कर देंगे, ए कर देंगे, बी नहीं करेंगे हम, वो है, ठीक है ना। हमें क्या बताना है, अच्छा ये तो टायर दबाव वाला ही है, ये वाला निशान जो था मेरे ख्याल से टायर दबाव का ही था। एक मिनट में देखूं, ये निशान मुझे भी एक जैसे प्रतीत होते हैं। कहाँ पे था वो हमारा चार्ट, बिल्कुल सही। तो ये टायर दबाव का है, इसमें ऑप्शन गलत है, तो इसमें भी हमें थोड़ा सा साफ करना पड़ेगा। कैसे करें अब, इसको करते हैं साफ, ठीक है। ये टायर दबाव बताना है ना हमें इसमें, तो हम क्या करेंगे, एंटी लॉक ब्रेक चेतावनी को हटा देंगे। कितना कितना हटाना है बताओ अब। ये वाला एंटी लॉक ब्रेक चेतावनी को हटा देते हैं, ये टायर दबाव की है, टायर दबाव, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, फिर हमारा ऑप्शन हो जाएगा <clears throat> बी, ठीक है, बी हमारा आंसर हो जाएगा। बी आ रहा है बिल्कुल सही। कुछ ऑप्शन क्या है कि मुझे अंग्रेजी में क्वेश्चन मिले, मैंने टाइप करने के लिए भेजे, और जो गूगल में ट्रांसलेट में जो टाइपिस्ट है वो डालते हैं उनको, और गूगल अपने आप ट्रांसलेट करता है, तो फिर दिक्कत आती है, इसलिए दो तीन क्वेश्चनों में इसमें गलत है, ठीक है। तो इसमें बी आ जाएगा, ये टायर प्रेशर का है। अच्छा ये किसका है भाई, इसमें भी ऑप्शन गलत है, इसमें भी मैं ठीक कर देता हूँ पहले, ठीक है। तब तक आप सोचो कि आप क्या करोगे। इसमें है तो ये तेल से रिलेटेड, पर तेल दबाव नहीं है, ये तेल कम है तब ऐसा होता है। क्या होता है, तेल कम हो जाए ना तब ऐसा होता है, तो हम तेल कम लिख देता हूँ मैं, तेल कम, और ऑप्शन हो जाएगा सी, ऑयल लो वार्निंग। हाँ ये ऑप्शन बहुत बढ़िया है बच्चों, आप बता रहे हो कि आपको जो लगता है वो बता दो, इनको छोड़ो जो गलत है, आप बता दो कि ऑयल लो है, ठीक है। <laughs> नहीं ऐसे कमेंट नहीं करते टाइपिस्ट पे, हमारे जो भाई हैं वो बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है ना, पर क्योंकि उनका काम टाइप करने का होता है, ट्रांसलेशन वगैरह गूगल जो करता है, गूगल तक गलतियां कर रहा है, तो आप उनको दोष कैसे दे सकते हो, है ना। गूगल तो कितना हाई फाई सिस्टम है। अच्छा ये किसकी चेतावनी है बताओ भाई। ये हमारा आया था, टायर का कोई लेना देना नहीं है इसमें, तेल का कोई लेना देना नहीं है इसमें, ठीक है। ये आपकी ब्रेक की थी, तो अब मैं ब्रेक लिखता हूँ, इसमें कहाँ पे लिखूँ ब्रेक। ये हो सकता है कि ऑप्शन है ना जो ऊपर नीचे हो गए, मेरे को लगता है चित्र तो वहाँ लग गए और ऑप्शन ऊपर नीचे हो गए, क्योंकि कम तेल वाला ये वाला वहाँ लगना चाहिए था, ठीक है ना। तो इसमें ये आपकी सूचना है ब्रेक अलर्ट की, कि ब्रेक में कुछ खराबी हो गई है तो गाड़ी को आप ठीक ठाक चलाओ। अब इसको हिंदी में लिखना है ना, एक मिनट, ये तो गड़बड़ हो गया। ये जो मिटाते हैं तो उस पर फिर नीचे वाला भी मिट जाता है वो। तो अब हम क्या करें, पेन को यहाँ करते हैं, ये लेते हैं, हिंदी में लिख देते हैं ब्रेक चेतावनी लिखूं या अलर्ट लिखूं, ब्रेक चेतावनी, ठीक है ना। तो ब्रेक में कुछ प्रॉब्लम हो गई है, गाड़ी को ठीक ठाक चलाओ। हाँ हैंड ब्रेक भी हो सकता है, हैंड ब्रेक लगाओ, वो भी ब्रेक से रिलेटेड ही है कि ब्रेक से रिलेटेड प्रॉब्लम है, हैंड ब्रेक हटा लो। फिर भी अगर ये प्रॉब्लम रहती है तो इसका मतलब ब्रेकिंग सिस्टम में प्रॉब्लम है, गाड़ी अपने रिस्क पे चलाओ। ये किस चीज़ की लाइट है भाई, ये शायद पहले नहीं आई, अभी आई है। ये क्रूज कंट्रोल की है, ठीक है ना। यहाँ पे स्पीडोमीटर है, ये देखो यूँ, ठीक है। तो एक स्पीड के ऊपर ये तीर बना होता है कि यह गाड़ी यहाँ तक चलानी है, ठीक है। तो ये स्पीड कंट्रोल के लिए लगा लो, स्पीड कंट्रोल सिस्टम, या क्रूज कंट्रोल बोल देते हैं इसको, क्रूज, कि आपने ये अगर सेट कर दिया 120 तो गाड़ी 120 तक जाएगी, उससे ऊपर नहीं।
उससे ऊपर नहीं जाएगी, उससे ऊपर नहीं जाएगी। आप कितना ही एक्सीलेटर दबाओगे उससे ऊपर गाड़ी नहीं जाती। फिर ये है क्रूज कंट्रोल। ये क्या फ़ायदा करता है कि एक्सीडेंट से बचाव में आपकी मदद करता है कि गलती से कई बार हम ज़्यादा तेज़ से गाड़ी चलाने लग जाते हैं, क्रूज़ कंट्रोल सेट किया हो 120 पे तो उससे ऊपर गाड़ी जाएगी नहीं, ठीक है ना। तो आपको बार बार देखने की ज़रूरत नहीं है एक्सीलेटर और आपकी सुई की तरफ कि कहीं आपकी स्पीड ज़्यादा तो नहीं हो गई, ठीक है। अच्छा, उसी स्पीड पर चलेगी, बिल्कुल सही। उससे कम चल सकती है, आप कम करोगे तो एक्सीलेटर, और उससे ज़्यादा नहीं चलेगी आपकी, ठीक है ना, ताकि आप मैक्सिमम स्पीड को क्रॉस ना करो। ये आपकी इंजन वार्निंग की है, ठीक है, इंजन वार्निंग है ना ये वाली, तो यहाँ लगा देंगे इंजन चेतावनी पे साइन। ये हमने पहले देखा था, ऐसे हांडा सा आता है, ये पूरा इंजन का सिस्टम हो गया आपका, ऊपर ये टंकी सी हो रही है, ठीक है, तो ये इंजन वार्निंग की हो जाएगी। सी ऑप्शन वेरी गुड। ये वाली किसकी है? ये भी हमारा पहले आया था, ठीक है। इसको क्या कहेंगे? ये देखो यहाँ पे टहिए, टहिए ने <laughs> तो बागड़ी में हो गया, पहिए, पहिए हैं और गाड़ी यूं यूं गई है, तो इसका मतलब गाड़ी को फिसलन हुई है, गाड़ी को फिसलन हुई है, यानी कि ट्रैक्शन कंट्रोल जो था ना, ट्रैक्शन कंट्रोल वो गाड़ी का ऑफ है, तो इसमें पर्ची संकेतक की जगह आएगा फिसलन। यहाँ पे मैं क्या लिखूँ, यहाँ पे आ जाएगा फिसलन, ठीक है, या कम कर्षण, लो ट्रैक्शन यहाँ पे, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका फिसलन, कि यहाँ पे गाड़ी फिसल सकती है क्योंकि आपका ट्रैक्शन कंट्रोल है वो काम नहीं कर रहा। ट्रैक्शन कंट्रोल में हांडा मतलब ऐसे हांडी सी कुछ, ठीक है ना, जिसमें आप दूध वगैरह गर्म करते थे, तो कम कर्षण, लो ट्रैक्शन आ जाएगा, तो फिसलन वाला ये लगा दो आप निशान ए। ये वाला देखो आप, ये क्या है, इसमें ऑप्शन तो सही है, हाँ ऑप्शन तो सही है। मैंने बताया था ना कि एक सुई होती है, यहाँ सी होता है, यहाँ एच होता है, यहाँ पे हो तो ठीक, अगर यहाँ पे है तो इसका मतलब इंजन ठंडा है, कूल, और ये हीट, इंजन ठंडा है। तो ये क्या बताता है कि इंजन जो है अगर रेड में दिखाए, अगर ये दिखाए रेड में, रेड में दिखाए तो गर्म है, ठीक है, और अगर ब्लू में दिखाए या ग्रीन में दिखाए, ब्लू में होता है शायद, तो क्या कह दो ये ठंडा है, ठीक है। तो ये तापमान चेतावनी है, जो भी ठंडा हो गर्म हो ये बता देगा, या तो ठंडा है या गर्म है। ठंडा है तो थोड़ी देर गाड़ी को ठीक रख, खड़ी रखो और इतने में वो हो जाएगा। गर्म है तो भी थोड़ी देर खड़ी रखो, बंद मत करो, ठीक है ना। बंद करना नुकसानदेह हो सकता है, ठंडे में बंद करना इतना नुकसान वाला नहीं है जितना गाड़ी गर्म हो और आप बंद कर दो, ठीक है।
अच्छा, इसके बाद हमारा क्या आ गया, ये वाला, ये ड्रॉप है, बूंद, ठीक है ना, बूंद, ठीक है, किसकी बूंद, तेल की बूंद। तो ये आ जाएगा आपका तेल दबाव चेतावनी, बी वाला, ऑयल प्रेशर वाला, ऑयल प्रेशर जो है वो ये बता रहा है कि कम या ज़्यादा होता है। तो आप उसमें इंजन ऑयल, इंजन ऑयल की बात हो रही है, इसमें कूलेंट वगैरह की नहीं है या पेट्रोल की नहीं है, इंजन ऑयल प्रेशर की बात हो रही है। तो इंजन ऑयल तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल दो, ठीक है। ये भी हो गया आपका, ठीक है, ख़त्म। तो मैं पेन को रखता हूँ और आपसे क्या लेता हूँ, आपसे विदा। कल फिर मिलेंगे। आज क्लास लंबी हो गई, बहुत दिनों बाद हमारी क्लास एक घंटे को क्रॉस किया है, ठीक है। तो कोशिश करेंगे कि इतनी लंबी ना जाए क्लास कल से। तो आज के लिए टाटा और बाय बाय।